hi friends, आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ गुजराती स्टाइल बोल लीजिए या फिर राइट हैंडेड साड़ी बोल लीजिए। और ये साड़ी ऐसी है जिसमें कि ना थोड़ा हैवी वर्क है और बहुत ही प्यारी साड़ी है। चलो फिर स्टार्ट करती हूँ मैं आपको बताना। देखिए, ये सबसे पहले मैंने ना अपनी ना पल्लू के दूसरी साइड का कॉर्नर लिया है, जिसको मैंने ना अपने कमर में टक किया है। कमर में टक करने के बाद फिर अपना बैक भी राउंड लेते हुए और राउंड से भी नीट एंड क्लीन तरीके से अच्छे से मैं इसको टक कर लूँगी साड़ी को और साइड से भी आराम से टक कर लूँगी। अब धीरे धीरे मैं अपनी पल्लू की साइड जाऊँगी और पल्लू का लेकर और फिर मैं उसमें छोटी छोटी प्लेट्स बनाऊँगी। छोटी छोटी प्लेट्स ही अच्छी लगती है और बड़ी बड़ी प्लेट्सों से थोड़ा हमारा लुक हैवी लगता है, लेकिन और छोटी छोटी प्लेट्सों से हम स्लिम काफ़ी दिखते हैं। तो मैंने ये प्लेट्स बना ली हैं। प्लेट्स बनाने के बाद फिर उन प्लेट्सों को एक हैंड से पकड़ के, लेफ़्ट हैंड से पकड़ से राइट हैंड से मैं सेट करूँगी सारी प्लेट्सों को। देखिए इस तरीके से मैंने सेट की। अब जो सेट होने के बाद ये पकड़ ली। पकड़ होने के, पकड़ने के बाद अब जो आगे की साइड है ना, उसको भी अच्छे से सेट करते हुए सारी प्लेट्सों को हाथ में लेकर और इसको एक राउंड लेकर अपने राइट हैंड पर रखूँगी। देखिए इस तरीके से मैंने ना सारी प्लेट्सों को लेकर और अपने राइट हैंड पर रख लिया है। राइट हैंड पर ये प्लेट्सों को अच्छे से पहले मैं लेंथ, सॉरी मैं लेंथ चेक करूँगी कि कितनी लेंथ ठीक रहेगी। लेंथ चेक करने के बाद और फिर अपनी शोल्डर प्लेट्सों को ठीक करूँगी। ठीक करने के बाद फिर मैं इसमें पिन से सिक्योर कर दूँगी सारी प्लेट्सों को। देखिए ये मैं पिन लगा के सिक्योर कर दे रही हूँ। ये मेरी पिन लग गई। अब देखिए मैं थोड़ा सा चेक करके देखूँगी कि कैसा लग रहा है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है, ऐसा लगता है लहंगे वाला लुक है। अब मैं देखिए लोअर प्लेट्स बनाऊंगी। लोअर प्लेट्स पहले तो ये पल्लू वाला, जैसे कि मुझे अगर सिर पर रखना है तो आपको बैक साइड से पीछे ज़्यादा लेना पड़ेगा। अगर सिर पर नहीं रखना है तो आप चाहें कम भी ले सकते हैं। अब देखिए अब मैं ना लोअर प्लेट्स बनाऊंगी। इसके लोअर प्लेट्स वैसे ही बनाऊंगी ना तरीके से। और इसके प्लेट्स भी देखिए, इसका फैब्रिक इतना अच्छा है कि सारी एक एक प्लेट्स चाहे नीचे वर्क हो रखा है हैवी, लेकिन इसके प्लेट्स बहुत ही अच्छी निकल कर आएंगी। देखिए इस तरीके से मैंने प्लेट्स बना ली। बस इसमें क्या करेंगे, राइट हैंड साइड में क्या करते हैं, जो प्लेट्स लेते हैं ना लोअर प्लेट्स, उनको भी हम जैसे लेफ़्ट हैंड का लेते थे तो लेफ़्ट साइड मोड़ते थे, तो इसमें भी राइट राइट हैंड का ले रहे हैं तो इसको राइट हैंड साइड मोड़ कर और अपनी प्लेट्सों को सेट करते हुए और लेंथ को चेक करते हुए सारे प्लेट्सों को मैं क्या करूँगी, टक कर दूँगी यहीं की।
और साइड से देखिए अपनी लेंथ चेक करते हुए दोनों साइड से अपनी साड़ी को अच्छे से टक कर लूँगी ताकि वो ज़मीन पर ज़्यादा खिसके नहीं और टक नहीं करेंगे तो वो ज़मीन से ज़्यादा फ्लोर में ज़्यादा टच करेगी। आप देखिए इस तरीके से वो टक करने के बाद अब मैंने जो अपनी प्लेट्स हैं फ्रंट वाली उनको अच्छे से सेट करते हुए और जो मैंने ये पल्लू का लास्ट वाली जो प्लेट्स है ना उसको पीछे की साइड में पिन से सिक्योर कर दूँगी। देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पिन लगा लूँगी। आप चाहो तो उसको अंदर की साइड से भी लगा सकते हैं और चाहे बाहर की साइड से लगा सकते हैं, जैसे आपको अच्छी तरीके से अरेंज हो जाए। अब ये पिन लगाने के बाद जब फ्रंट पर देखिए ये ना इसका फैब्रिक ऐसा और हैवी वर्क है इसका बॉर्डर, तो इस वजह से इस इन प्लेट्सों को भी अच्छे से सेट करने के बाद मैं पिन से क्या कर लूँगी। देखिए इस तरीके से आ, मैं पूरा फैब्रिक को अरेंज करते हुए और सारी प्लेट्सों को एक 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 लेते हुए और यहाँ पर पिन लगा दूँगी ताकि ये प्लेट्स फैली फैली मैशी मैशी ना हो और वो फ्रंट पर बहुत ही अच्छी से प्यारी सी निकल कर आए। देखिए एक एक प्लेट सेट करने के बाद अब मैं ना एक फ़र्स्ट प्लेट को हटाकर और यहाँ पर मैं पिन से सारी प्लेटों को सिक्योर कर दूँगी। देखिए इस तरीके से मैंने सारी प्लेट्स लगा दी हैं और पिन से सिक्योर कर दिया है। और ये देखिए ये भी देखिए, क्योंकि ना ये जो फ्रंट पे ये बॉर्डर आ रहा है और इसके पल्लू पे जो वर्क है ना इतना प्यारा लगता है। जब न्यू ब्राइडल अगर इस साड़ी को भी या फिर इस तरीके से भी पहनेंगी ना तो बहुत ही प्यारा लुक निकल कर आता है। देखिए और ये फ्रंट पे जो थोड़ी सी मैशी हो रही है इनको भी मैं सेट करके और यहाँ पर देखिए आप चाहो मैंने भी लगाई है यहाँ पर जो प्लेट्स है ना फ्रंट वाली पल्लू की उनको भी सेट करके यहाँ पिन से कर दिया। अब मैं देखिए सिर पर रख के मैं आपको ये साड़ी बताऊंगी। देखिए मैंने सिर पर रखा है अपना लेंथ चेक करते हुए यहाँ पर मैं एक टिक टैक लगा लूँगी दो, है ना, जिससे ये पल्लू मेरा एकदम फिट रहे और बार बार, क्योंकि ये हैवी बॉर्डर है तो ये बार बार खिसक के आएगा बिना टिक टैक के, तो इस वजह से मैं इसको ना टिक टैक से एकदम सेट कर दूँगी ताकि ये गिर गिर के ना आए। देखिए इस तरीके से मेरा ये सेट हो गया है। और कैसा लग रहा है आपको ये राइट हैंड वाला? और इसको आप कह सकते हो कि अक्षरा, एक नाटक आता था ये रिश्ता क्या कहलाता है, उसमें अक्षरा भी इसी टाइप से पहनती थी, तो मैंने भी आज उसी ट्राई उसी तरीके से ट्राई करा है। और देखिए यहाँ से भी थोड़ी ना फैली फैली जा रही है, तो मैंने क्या करा, जितने ही प्लेट्स आ रही हैं उनको एक एक प्लेट्सों को सेट करते हुए अपने ना ब्लाउज़ में अच्छे से सेट कर दिया और ये बिल्कुल अरेंज हो जाएगी और अब ये भागेगी भी नहीं ना फिर इसको मैश होगी। और।
देखिए, कैसा लगा आपको ये वाला लुक? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। अब देखिए, इसी में ही मैं इसी साड़ी को अब मैं दूसरे तरीके से भी बताऊंगी ओपन पल्लू में। ओपन पल्लू में भी आपको दिखाऊंगी कि कैसा लग रहा है, है ये लुक इस साड़ी में ओपन पल्लू में। और देखिए, अभी इसके नेक्स्ट बाद आ, मेरा ओपन पल्लू वाला आएगा। आपको कैसा लगा ये राइट हैंड वाला या फिर gujrati style, जैसे भी आप कहना चाहो वैसे ही। और देखिए ये फ्रंट पर इतना अच्छा वर्क है, इतना प्यारा लग रहा है। अब देखिए ये मेरा ओपन पल्लू वाला स्टार्ट हो गया। मैंने क्या करा, सारी जो पल्लू है ना, पल्लू को सारा इकट्ठा करते हुए और चटकते हुए और अपने राउंड घुमाते हुए अपने शोल्डर पर रख दिया। अब शोल्डर पर रखने के बाद जितना भी फैब्रिक था उसकी साइड कम साइड फिटिंग मैं दे दूँगी। देखिए साइड फिटिंग कैसे दूँगी, यहाँ से मैं नॉट लगा दूँगी। सबसे अच्छा फैब्रिक है नॉट का, इससे बहुत ही आराम से बहुत ही प्यारे तरीके से हमारी लोअर प्लेट्स की जो फिटिंग है ना बहुत अच्छी निकल कर आती है। अब देखिए इस तरीके से मैं सारी लोअर प्लेट्स बना लूँगी, जैसे पहले बनाई थी वैसे ही लोअर प्लेट्स बनाऊँगी। और ये सारी लोअर प्लेट्स को इकट्ठा करके और लेफ़्ट हैंड साइड अब मोड़ूँगी, क्योंकि ना क्योंकि मैं लेफ़्ट हैंड वाली साड़ी पहनी हूँ तो लेफ़्ट हैंड साइड की साइड मोड़ेंगे, और जब राइट हैंड साइड पहनते हैं तो राइट हैंड साइड मोड़ने के। और देखिए इस तरीके से सारी प्लेट्सों को सेट करते हुए और मैं और इन प्लेट्सों को अच्छे से टक कर लूँगी। और ओपन पल्लू का देखिए यहाँ से मैंने लिया और यहाँ बस पिन अच्छे से टाइटली फिटिंग देते हुए और इसको मैं पिन से टाइट कर दूँगी, फिटिंग कर दूँगी, फिट कर दूँगी पिन से। देखिए इस तरीके से पहले मैं अपना फ्रंट का जो फिटिंग है ना वो अच्छे से बना के, आप भी अच्छे से बना के, ताकि ये फिटिंग आपकी फिर लूज़ ना रहे और जैसी आपने बनाई है एज इट इज़ बनी रहेगी। देखिए इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से पिन से सिक्योर कर दिया है। और, और मैं देखिए ओपन पल्लू को मैं सिर्फ सिंपल तरीके से सेट करूँगी। देखिए इस तरीके से मैंने सेट करा है और ये भी देखिए कितना प्यारा लुक निकल के आता है। बहुत ही स्लिम लुक निकल कर आया, निकल कर आया है इसमें। मैं इतनी स्लिम नहीं हूँ जितनी मैं दिख रही हूँ, क्योंकि मेरी टमी थोड़ी सी हैवी है। और मैंने जिस तरीके से मैंने साड़ी पहनी है उस तरीके से आपको स्लिम लुक लग रहा होगा मेरा। तो देखिए इस तरीके से आप भी ट्राई कर सकते हैं और बहुत ही प्यारा लुक निकल कर आता है। और देखिए इसमें भी कितना अच्छा सा मैंने दोनों तरीके से आपको बताया है कि इस साड़ी, इस टाइप की साड़ी को आप दोनों तरीके से पहनेंगे तो बहुत ही प्यारी, बहुत ही सुंदर लुक निकल कर आएगा।
आपको कैसा लगा ये मेरा लुक? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए। देखिए इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत प्यारा है और इस साड़ी का जो वर्क है ना बहुत हैवी है। आपको दिखने में इतनी लाइट लग रही है लेकिन इसका जो वेट है ना वो काफ़ी हैवी है, वेट काफ़ी हैवी निकल कर। Thank you guys, आपको अच्छा लगा।